हेलो दोस्तों, आज काफ़ी दिनों बाद वीडियो आ रही है, ठीक है, और आज हम दोबारा बात करने वाले हैं यहाँ पर Visagar Financial Services से रिलेटेड। अभी कुछ दिनों पहले मैंने आपको बताया था एक PENNY STOCK छियानवे पैसे का, 96 पैसे का यहाँ पर एक स्टॉक्स, तो अब यहाँ पर कितने का हो गया, वन रुपीज ट्वेल्व पैसे। मतलब अगर हम बात करें तो लगभग लगभग सोलह सत्रह परसेंट के यहाँ पर रिटर्न मिल चुके हैं। और अगर हम यहाँ देखें तो क्या हमने वी सागर से रिलेटेड यहाँ पर बातें करी हैं, तो एक बार इसकी बातें हम देख लेते हैं। तो आपको पता चलेगा कि दो हफ्ते पहले मैंने यहाँ पर वीडियो बनाई थी और कहा था अट्ठा नाइन्टी एट पैसे का स्टॉक, फंडामेंटल देख के आंखें खुली खुली रह जाएगी, ठीक है। और आज मैं यहाँ पर आपको टारगेट से रिलेटेड बातें यहाँ पर करते हुए नजर आऊंगा, ठीक है। यहाँ पर और डिटेल एनालिसिस करते हुए नजर आएंगे वी सागर की। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा, ताकि इस तरीके के वीडियो आपको मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, जितना हो सके सीखो, और जितना सीखोगे याद रखिए देर सवेर सक्सेस पीछे आएगी और यहाँ पर आप जो चाहते हो स्टॉक मार्केट से वो अचीव होगा। तो सीखने का तरीका सबसे पहले वीडियोस है, ठीक है, बट बहुत सारी चीजें होती है जो वीडियोस में नहीं बता पाते, तो हमारा कोर्स है, ये देखिए हमारे नंबर है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven. इन दोनों नंबरों को यहाँ पर सेव कर लीजिए। ये नंबर हर काम के लिए, मतलब अगर बात करें हम कोर्स के लिए, ठीक है, हमारी सर्विसेज के लिए आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Basics to advance technical research, fundamental, okay, कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से स्टॉक्स भागते हैं, क्या देखना पड़ता है, क्या फंडो टेक्निकल क्या होता है, जिसे देख के बड़े-बड़े लोग यहाँ पर छोटे-छोटे पैसों से यहाँ पर मिलेनियर और बिलेनियर बने हैं, वो सब चीज़ यहाँ पर आएगी। थ्री मंथ्स की practical learning, strategy use in stock market, online notes, सत्रह हजार पाँच सौ का कोर्स ये था, ओके, अब यहाँ पर ये कोर्स बीस हजार रुपये का हो चुका है, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का ये कोर्स है, वन टू वन क्लासेस है, और इस कोर्स को करने का दुनिया की किसी भी मार्केट में जाइएगा, काम करिएगा, पैसा बनेगा। इसके अलावा आपको पता है हमारा WhatsApp group है जहां पर हम स्टॉक्स देते हैं, ओके, और यहाँ पर आप देखोगे तो वो stocks ten percent up, one point three three percent up, five percent up, five percent up, इस तरीके से भागते हुए नजर आते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, हमारे WhatsApp group में ऐड हो सकते हो। बारह सौ रुपये पर मंथ देने हैं, यहाँ पर कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट अपने रिसर्च स्टॉक्स में यहाँ पर आपके लिए पेश कर देता हूँ, और इन्हीं नंबरों पर कॉन्टेक्ट करोगे तो वो मिल जाएगी। अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है और साथ में मिलकर काम करना चाहता है, इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में मिलकर काम करेंगे, बढ़िया पैसे यहाँ पर हम लोगों के बनते हुए नजर आएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर Visagar Financial Services Ltd से रिलेटेड। तो वी सागर की अगर हम बात करें तो मार्केट कैप यहाँ पर देखिए पैंसठ करोड़ रुपए के आसपास है, इक्यावन का पीई है, ठीक है, महंगा नजर आएगा बट याद रखिए महंगा सस्ता ऐसा कुछ नाम की चीज नहीं होती।
चीज जब अच्छी है तो यहाँ पर पी हमेशा महँगा मिलेगा। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें तो यहाँ पर कुछ खास नहीं है। 24% का कंपनी के ऊपर डेट है, कोई प्लेजिंग नहीं है। 1.49 का इसका 52 वीक हाई है और बुक वैल्यू के आसपास ही कंपनी यहाँ पर ट्रेड करती हुई नजर आ रही है। इनको यहाँ पर आप देखोगे 1994 में ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी और Visagar financial service limited non banking financial company है। इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंशियल एक्टिविटीज में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है, ठीक है। एज वेल एज इनकी वेबसाइट पे आप विजिट करोगे तो आपको और आइडिया यहाँ पर लगता हुआ नजर आएगा। बिजनेस ओवरव्यू की बात करें तो कंपनी यहाँ देखिए investment portfolio is diversify diversify across sector. अगर बात करें ये जहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं तो financial services, education, real estate, अलग अलग यहाँ पर चीज़ों में ये इन्वेस्ट करते हुए नजर आते हैं, ठीक है। यहाँ पर फाइनेंशियल एडवाइजरी है इनकी, कॉर्पोरेट एडवाइजरी है, ओके। कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर काम करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीएफओ इनके यहाँ पर अंकिता राय यहाँ पर अपॉइंटेड की गई थी, ठीक है। यहाँ पर आप देखना चाहोगे इनके बारे में और तो इनकी service financial advisory, corporate advisory, M I S C advisory, एक एक करके आप यहाँ पर विजिट कर लीजिए तो यहाँ पर आपको और ओवरव्यू मिलता हुआ नजर आएगा कि कंपनी यहाँ पर एग्जैक्टली क्या करती है, किस तरीके से यहाँ पर काम करती है, किस तरीके से यहाँ पर दूसरों के लिए काम करती है, कंपनीज के लिए काम करती है, पूरा आइडिया यहाँ पर लगता हुआ नजर आएगा। बी वी सागर की अगर हम यहाँ पर बात करें, सबसे पहले मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखते हैं तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ये 2007 में आया था, ओके। कुछ पैसों का स्टॉक्स था और उसके बाद इसने एक मल्टी बैगर रिटर्न दिया, लगभग लगभग बारह तेरह रुपए तक गया। उसका गिरावट और यहाँ पर आप देखोगे तो कंपनी दोबारा वही पंप दिखाती हुई नजर आ रही है। मतलब यहाँ पर आपके पैसे बहुत ज्यादा बनते हुए नजर आ सकते हैं, बट बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, इस चीज को थोड़ा सा याद रखिएगा, बार बार मैं रिपीट कर रहा हूँ। देखिए कंपनी यहाँ पर हाईएस्ट एवर यहाँ पर कंपनी दो तीन बारी से सेल्स दिखा रही है, ओके। कंपनी का जो घाटे में यहाँ पर प्रॉफिट था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो पॉजिटिव दिखा रहा है, हाईएस्ट एवर है। यहाँ पर जो मार्जिन का थे कम ना, ना के बराबर या नेगेटिव, वो देखिए बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी का हाईएस्ट एवर प्रॉफिट, और जब इतनी सारी चीजें यहाँ पर आपको अच्छी नजर आती है तो शेयर को भागना ही है, इस चीज को याद रखिए, ठीक है। बट याद रखिए सूनर और लेटर, ऐसा नहीं है कि अभी तुरंत ही भाग जाएगा, ये भी हो सकता है यहाँ से गिर के कुछ टाइम बाद भागे, ठीक है। तो हर चीज, और उस टाइम शायद इसके फंडामेंटल खराब हो जाए, तो बहुत सारी चीजों को क्या करना पड़ता है, इसको प्लस में चार्ट को दोनों को मिक्स करना पड़ता है। इसलिए हम यहाँ पर केवल इसके बेसिस पे नहीं करते काम, हम केवल इसके बेसिस पे नहीं करते काम, हम यहाँ पर दोनों को मिला के काम करते हैं। और जब दोनों को मिला के काम करोगे तो सक्सेस यहाँ पर आएगी आएगी। यहाँ देखिए हाईएस्ट एवर कंपनी की सेल्स, हाईएस्ट एवर प्रॉफिट, सब कुछ यहाँ पर अच्छा नजर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर बात करें कंपनी के रिजर्व्स की, कंपनी का लगभग थ्री पॉइंट फोर परसेंट के रिजर्व्स है, बोरोइंग है कंपनी की, बट यहाँ पर जैसे कि एनबीएफसी है, ओके, तो यहाँ पर बोरोइंग यहाँ पर कैलकुलेट नहीं करेंगे। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट है 11 करोड़ का। कैश की बात करें तो कंपनी का थोड़ा बहुत कैश भी पड़ा है। और यहाँ पर लॉन्ग टर्म के व्यू से अगर बात करूँ तो देखिए नेगेटिव कैश फ्लो है, ठीक है, ये अच्छा नहीं माना जाता लॉन्ग टर्म के व्यू से, ठीक है। हम बात करें प्रमोटर्स की बात तो प्रमोटर 5.44% की हिस्सेदारी है, यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ती हुई नजर आई है। पब्लिक की बात करें, पब्लिक की हिस्सेदारी 94.57 है, बट 94 को देखिएगा मत, यहाँ पर अंदर जाइएगा तो आपको पता चलेगा 20% किसी ने ले रखी है, 20% किसी ने ले रखी है, 11-11% किसी ने ले रखी है। तो यहाँ पर क्या नजर आता है, यहाँ पर नजर आता है कि मेजोरिटी ऑफ स्टॉक्स अलग अलग बड़े यहाँ पर एच एन आई के पास यहाँ पर दिखाई देते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अड़सठ पैसे पे इन्होंने यहाँ पर शेयर बेचे थे, लगभग डबल हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने खरीदे थे तो मतलब लॉस में यहाँ पर बेचे हैं, समझ रहे हो। तो यहाँ पर पेशेंस की भी चीज होती है, इस चीज को भी आप यहाँ पर देखिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, और उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा, चीजों को सीखिएगा, देखिएगा, समझिएगा, तब यहाँ पर चीजें समझ में आएगी। इन नंबरों को सेव कर लीजिए, कोर्स करिए, सीखे, सबसे इंपॉर्टेंट है सीखना। सीखने के बाद एक दो साल जब आप यहाँ पर एक्सपर्ट हो जाओ चार्ट देखने में, तब यहाँ पर उतरो, फिर उसके बाद देखो मजे क्या आएंगे। ये एक एक साल की सैलरी जो आप जॉब से लेते हो वो एक एक महीने और एक एक दिन में निकलती हुई नजर आएगी। ओके, ये है स्टॉक मार्केट। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट की, तो यहाँ पर हम चार्ट की बात कर रहे हैं तो यहाँ देखिए एक अच्छा खासा जंप, उसके बाद ऑपरेटर रहते हैं, इस चीज को याद रखिए, ये सारे ऑपरेटर्स थे। यहाँ पर कंसोलिडेशन, अब दोबारा शेयर उसी दिशा में भागता हुआ नजर आ रहा है, वो ही पंप यहाँ पर दिखाता हुआ नजर आ रहा है। अब बात करूं मैं यहाँ इसकी, तो मुझे ये शेयर अभी फिलहाल लगभग लगभग एक रुपये सत्रह पैसे, एक रुपये सैंतीस पैसे और यहाँ पर आ, एक रुपये उनचास पैसे, तो लगभग लगभग अच्छी खासी यहाँ पर जंप नजर आती है। और जब से बताया है सोलह परसेंट तो भाग ही चुका है, ठीक है। यहाँ पर हम देखें अगर नीचे से ही काउंट करूं तो लगभग पचपन छप्पन परसेंट ये हो गए। और चीजें यहाँ पर रुकने नहीं वाली, क्यों नहीं रुकने वाली? अगर चीजें एक दो यहाँ पर और अच्छी हो जाती है एक आध क्वार्टर में, तो यहाँ पर क्या होगा कि ये शेयर और ऊपर जा सकता है। और अगर हम और बात करें इसके आगे के फ्यूचर्स की, तो जैसे कि मैंने यहाँ पर दिखाया था कि ये शेयर कभी बारह तेरह रुपए के आसपास का हुआ करता था। तो अगर मैं इसका वीकली चार्ट पैटर्न लेता हूँ और यहाँ पर देखता हूँ दो हज़ार बारह में, तो दो हज़ार बारह में तेरह रुपए के आसपास का स्टॉक्स था, ठीक है। और अभी की बात करें तो शेयर प्राइस कहाँ चल रहा है, यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ से यहाँ तक अगर मैं काउंट करता हूँ तो ग्यारह सौ परसेंट के रिटर्न और एक रुपए का स्टॉक्स है, और ऑपरेटर को इसे भगाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आएगा और ग्यारह सौ परसेंट तक के रिटर्न आपके यहाँ पर बनते हुए नजर आएंगे। बट याद रखिएगा क्या है पेनी स्टॉक्स। पेनी स्टॉक्स है, पैंसठ करोड़ रुपए की मार्केट कैप है, very very micro cap share है। तो यहाँ पर याद रखिएगा रिस्क बहुत ज्यादा है, ऊपर फंस भी सकते हो, इसलिए बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है।
इतना ही पैसा यहाँ पर अगर कोई लेना चाह रहा है तो इतना ही पैसा लगाना कि खोने का डर ना हो, ठीक है, क्योंकि अगर नीचे आ गया तो खो ही, एक समझिएगा कि खो ही दिया, क्योंकि इन्होंने जब खरीदा होगा तो अभी तक तो यहाँ पर उन्होंने सोचा होगा चलो अब खत्म ही हो गया ये पैसा, क्योंकि बारह रुपए वाला स्टॉक सोलह पैसे का बचा था, ठीक है, दोबारा गया बट इतना नहीं भागा। तो ये सब चीजें यहाँ पर देखना है। तो क्या देखना है आपको, ऐसी चीज देखनी है, ऐसे टाइम पे पकड़ना है, ऐसी जगह पर लेना है चीजें जहां पर आपको क्विक रिटर्न मिले। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पर लेके बैठ गए और सोचने लग गए चलो बीस साल में मेरे पैसा डबल हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है। ऐसे टाइम पर लेना है कि आपने लिया और तुरंत पैसा भागा, तुरंत शेयर यहाँ पर भागा, ठीक है, आपका पैसा यहाँ पर रोटेट हो रहा है, ठीक है, आप आप सो रहे हो बट पैसा आपका काम कर रहा है। इस तरीके से अगर मार्केट में आप काम करोगे तो बिजनेस कहलाएगा, और जब बिजनेस कहलाएगा तो हर एक बिजनेस में प्रॉफिट ही होता है, लॉस भी होता है बट लॉस हमारी बेवकूफ़ी की वजह से होता है, कभी हमारे लक की वजह से होता है, बहुत सारी चीजें फैक्टर्स होती है, बट यहाँ पर प्रॉफिट का भी शेयरिंग उसी तरीके से होता है। याद रखिएगा, समझदारी से, शांति से, आराम से सीख के यहाँ पर काम करिए। स्टॉक मार्केट तो ऑब्वियसली बात है, यहाँ पर सीख के काम करिए तब यहाँ पर पैसा बनेगा। तो यहाँ पर बात करें बारह सौ अट्ठासी परसेंट तक के रिटर्न यहाँ पर मिल सकते हैं। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो अच्छी लगी लाइक करिएगा, COMMENT करिएगा, यहाँ पर इन नंबरों को सेव कर लीजिए, सीखिए, ओके, WhatsApp group का हिस्सा बने, किसी का पोर्टफोलियो बढ़ाए कॉन्टेक्ट करे, साथ में मिलकर काम करेंगे। So thank you so much, God bless.